हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel learn with Rp पर। जैसा कि आप जानते हैं, हमने पीछे के सभी चैप्टरों को कंप्लीट कर दिया है, जिसका वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है। ठीक, अब यहाँ पर आज हम स्वदेश प्रेम को पढ़ने वाले हैं, लाइन बाय लाइन करके इसका अर्थ समझेंगे। तो चलिए आज का यह शानदार वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। तो चलिए आज का ये स्वदेश प्रेम चैप्टर स्टार्ट करते हैं, जिसके रचयिता जो हैं वो रामनरेश त्रिपाठी जी हैं। ठीक, और ये कक्षा 10 के हिंदी वाले छात्रों के लिए है। तो चलिए आज का हम लाइन बाई लाइन करके इसका अर्थ समझेंगे। इससे पहले आपको मैं इसका संदर्भ बता देता हूँ कि यदि इसका कोई भी पद आ जाता है एग्जाम में तो उसका संदर्भ कैसे लिखा जाएगा। तो संदर्भ इसका लिखा जाएगा, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी काव्य में संकलित स्वदेश प्रेम चैप स्वदेश प्रेम पाठ से लिया गया है, जिसके रचयिता कविवर राम नरेश त्रिपाठी जी हैं। ठीक, तो इस प्रकार इसका संदर्भ आप लिख दीजिएगा। अब चलिए अब हम इसका लाइन बाई लाइन करके अर्थ समझते हैं, या फिर आपको मैं प्रसंग समझा देता हूं। तो प्रसंग इसका क्या होगा कि प्रस्तुत पंक्तियों में अब वो प्रसंग जो होता है वो हर पद के हिसाब से अलग-अलग बनाया जाता है। जैसे अब मैं इस पद का प्रसंग बताऊं तो इसका प्रसंग ये होगा कि निम्नलिखित पद में रामनरेश त्रिपाठी जी ने, किसने, रामनरेश त्रिपाठी जी ने हमारे पूर्वजों के वैभव की, साहस की बात की है। ठीक, यानी कि पूर्वजों के जितना शौर्य था उनके पास, साहस था, वो किस प्रकार के थे, उनकी यहाँ पर बात की है। ठीक, तो चलिए लाइन बाई लाइन करके इसका अर्थ समझते हैं। अतुलनीय जिनके प्रताप का साक्षी है प्रत्यक्ष दिवाकर, घूम घूम कर देख चुका है जिनकी निर्मल कीर्ति निशाकर, देख चुके हैं जिनका वैभव ये नभ के अनंत तारागण, अगणित बार सुन चुका है नभ जिनका विजय घोष रण गर्जन। ठीक, तो इसका हम समझेंगे अतुलनीय का अर्थ क्या होता है। तो अतुलनीय का अर्थ है जिसकी तुलना ना की जा सके, किसी के साथ जिसकी तुलना ना की जा सके। जिनके का अर्थ है यहाँ पर देखिए, जिनके का मतलब यह है कि हमारे पूर्वज, यानी कि हमारे पूर्वज जो थे, जैसे आपके पापा के पापा, ठीक, पापा के पापा के पापा के, यानी कि पर दादा, दादा के दादा, ठीक, तो पूर्वज जो थे उनके प्रताप का मतलब यह है कि साहस का, शौर्य का, ठीक, यानी कि अतुलनीय जिनके प्रताप का कविवर राम नरेश त्रिपाठी जी कहते हैं कि हमारे पूर्वजों का अतुलनीय जो प्रताप था, साहस था, शौर्य था, उसका प्रत्यक्ष रूप से दिवाकर मतलब सूर्य आज भी साक्षी है।
ठीक, यानी कि हमारे पूर्वजों के इस अतुलनीय प्रताप का सूर्य आज भी साक्षी है, यानी कि सूर्य जो है वो हमारे पूर्वजों का साक्षी है, यानी कि उसका प्रमाण वो दे रहा है। ठीक, घूम घूम कर देख चुका है जिनका निर्मल, जिनकी निर्मल कीर्ति निशाकर। घूम घूम कर देख चुका है जिनकी निर्मल कीर्ति निशाकर। निशाकर का अर्थ यह है चंद्रमा। ठीक, चंद्रमा जो है वो उनके यश का, कीर्ति मतलब यश, निर्मल मतलब स्वच्छ। ठीक, स्वच्छ यश की कीर्ति जो है उसको चंद्रमा घूम घूम कर संपूर्ण संसार में पूरी जगहों पर चंद्रमा जो है वो सकल जगहों पर घूम घूम करके उनके स्वच्छ कीर्ति को चंद्रमा जो है वो घूम घूम करके देख चुका है। ठीक, तो चलिए अब आइए देखते हैं अगली लाइन का अर्थ। देख चुके हैं जिनका वैभव ये नभ के अनंत तारागण। देख चुके हैं मतलब देख चुके हैं जिनका मतलब हमारे पूर्वजों का, वैभव मतलब ऐश्वर्यता। ठीक, ऐश्वर्य, वैभव, ऐश्वर्य, ये जो देख चुके हैं ये नभ के अनंत तारागण, यानी कि जितने भी आकाश में ये तारों का समूह है, तारागण मतलब तारों का समूह अनंत है, यानी कि जिनकी हम गिनती नहीं कर सकते हैं। ये अनंत तारों का समूह जो है वो हमारे पूर्वजों का वैभव अर्थात ऐश्वर्य को देख चुका है। ठीक, यानी कि ये अनंत तारों का समूह हमारे पूर्वजों के भी ऐश्वर्य को देखा है। सूर्य जो है वो हमारे पूर्वजों के प्रताप का साक्षी है। चंद्रमा जो है वो हमारे पूर्वजों की स्वच्छ कीर्ति को घूम घूम कर देख चुका है तथा ये तारों का समूह जो है वो हमारे पूर्वजों के वैभव को देख चुका है। ठीक, और देखिए, अगणित बार सुन चुका है नभ जिनका विजय घोष रणगर्जन, यानी कि अगणित मतलब असंख्यों बार जिसकी कोई संख्या न की जा सके। सुन चुका है नभ मतलब आकाश, ये आकाश अनेकों बार सुन चुका है जिनका विजय घोष रणगर्जन, यानी कि हमारे पूर्वजों के विजय घोष मतलब विजय के गीत। ठीक, घोष मतलब विजय के गीत, जय नारों, ठीक, नारों एवं अन्य जो घोषणाएं थी उनको ये जो हमारा आकाश है ये असंख्यों बार सुन चुका है। रणगर्जन मतलब युद्ध में की जाने वाली गर्जनाएं। ठीक, यानी युद्ध में जो जिस प्रकार की ध्वनि उत्पन्न करते हैं तो युद्ध में की जाने वाली गर्जनाओं को ये नभ जो है ये अनेकों बार सुन चुका है। ठीक, तो उम्मीद है ये पहले पद्यांश का अर्थ आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो यहीं पर लाइक कीजिए। अब आइए देखते हैं अगले पद्यांश को। शोभित है सर्वोच्च मुकुट से जिनके दिव्य देश का मस्तक, गूंज रही हैं सकल दिशाएं जिनके जय गीतों से अब तक, जिनकी महिमा का है अविरल साक्षी सत्य रूप हिम गिरिवर, उतरा करते थे विमान दल जिसके विस्तृत वक्ष स्थल पर। ठीक, तो शोभित है सर्वोच्च मुकुट मुकुट से। ठीक, यानी कि हमारे पूर्वजों का जिनके जिनके मतलब हमारे पूर्वजों का दिव्य देश मतलब इस चमत्कारी देश का मस्तक जो है, माथा जो है हमारे पूर्वजों के, इसके दूसरे लाइन से अर्थ निकलेगा, पहले दूसरे लाइन को पढ़ो। जिनके दिव्य देश का मस्तक, यानी कि हमारे पूर्वजों के इस चमत्कारी देश का माथा मस्तक जो है वो शोभित है सर्वोच्च मुकुट से, यानी कि सुशोभित हो रहा है सर्वोच्च मुकुट से, मतलब इस सबसे ऊंचे मुकुट से। अब इस सबसे ऊंचे मुकुट का अर्थ यहाँ पर यह है हिमालय, ठीक। क्या है? हिमालय, क्योंकि हिमालय जो है वो हमारे बाद भारत देश के एक मुकुट की तरह है, वो मुकुट की तरह भारत देश को शोभायमान कर रहा है। इसलिए राम नरेश त्रिपाठी जी कहते हैं कि हमारे पूर्वजों के इस चमत्कारी देश का माथा मस्तक जो है वो इस सर्वोच्च मुकुट रूपी हिमालय से आज भी सुशोभित है, सुशोभित है, आज भी सुशोभित हो रहा है। गूंज रही हैं सकल दिशाएं जिनके जय गीतों से अब तक, जिनके जय गीतों मतलब विजय के नारों से, गीतों से, गान से, विजय गान से आज भी सकल दिशाएं यानी संपूर्ण दिशाएं गूंज रही हैं। यानी कि उन, उनके पास इतना शौर्य था, इतना साहस था कि उनके जय के गीतों से जब वो जीता करते थे तो जय गीतों से ये संपूर्ण दिशाएं, सकल मतलब संपूर्ण दिशाएं आज भी गूंज रही हैं, ठीक। तो ये इसका अर्थ हुआ। जिनकी महिमा का है अविरल साक्षी सत्य रूप हिमगिरिवर, ठीक। देखिए जिनकी महिमा का, जिनके महिमा का अविरल, अविरल मतलब जो विरल ना हो अर्थात घना हो, ठीक। यानी कि यहाँ पर अविरल का अर्थ यह है, देखिए घने रूप से जो है जिसका कोई अंत नहीं, ठीक। साक्षी सत्य रूप हिमगिरिवर, जिनकी महिमा का साक्षी ये सच्चे रूप से ये हिमगिरिवर मतलब हिमालय पर्वत, ठीक। हिमालय पर्वत जिनकी महिमाओं का आज भी साक्षी है। इन दोनों लाइनों का यही अर्थ आपको लिख देना है कि जिनकी महिमा का अविरल यानी जिसका विरल ना हो, ठीक, तो सत्य रूप से साक्षी आज ये हमारा हिमालय है, ठीक। उतरा करते थे विमान दल जिसके विस्तृत वक्ष स्थल पर, यानी कि जिसके विस्तृत मतलब कि इस हिमालय के विस्तृत मतलब फैले हुए वक्ष स्थल मतलब ये जो फैली हुई विशाल क्षेत्र है, विशाल जगह है हिमालय का जो, वहाँ पर उतारा करते थे विमान दल हमारे पूर्वजों के विमान दल मतलब जहाज़ें उतरते थे, ठीक। तो हमारे पूर्वजों के कई विमान जो थे वो हिमालय के वक्ष स्थल इस विशाल फैले हुए जगह पर उतरते थे, ठीक। तो यही इसका अर्थ हुआ। अब आइए देखते हैं तीसरे पद्यांश का। सागर निज छाती पर जिनके अगणित अर्णव पोत उठाकर पहुँचाया करता था प्रमुदित भूमंडल के सकल तटों पर। नदियाँ जिसकी यश धारा सी बहती हैं अब भी निशिवासर, ढूंढो उनके चरण चिन्ह भी पाओगे तुम इनके तट पर, ठीक। तो सागर निज छाती पर जिनके अगणित अर्णव पोत उठाकर, सागर मतलब समुद्र, निज मतलब अपनी छाती पर मतलब जल जो है उस पर, जिनके मतलब हमारे पूर्वजों के अगणित मतलब असंख्यों, अर्णवपोत मतलब समुद्री जहाज़ों को उठाकर मतलब ले जाया करता था। इसका अर्थ यह है कि हमारे पूर्वजों का हमारे पूर्वजों का सहयोगी जो था वो समुद्र भी था, क्योंकि समुद्र जो था वो हमारे पूर्वजों के असंख्य अगणित असंख्य समुद्री जहाज़ों को अपनी छाती पर ले जाया करता था। यानी कि समुद्र जो था वो हमारे पूर्वजों का परम मित्र था, जो कि उनके असंख्यों जहाज़ों को अपनी छाती पर अर्थात अपने जल के ऊपर से ले जाया करता था। ठीक, यानी कि हमारे पूर्वजों का साथी सागर भी आज है, जो कि हमारे पूर्वजों की बहुत मदद करता था समुद्री जहाज़ों को ले जाने के लिए। ठीक, तो इन दोनों लाइनों का अर्थ हुआ, पहुंचाया करता था प्रमुदित भूमंडल के सकल तटों पर, पहुंचाया करता था प्रमुदित भूमंडल के सकल तटों पर, यानी कि पहुंचाता था हमारे समुद्री जहाज़ों को, यानी कि हमारे पूर्वजों के समुद्री जहाज़ों को ये सागर प्रमुदित मतलब खुशी मन से, भूमंडल मतलब इस धरती के, सकल मतलब संपूर्ण तटों पर पहुंचाया करता था। यानी कि इस धरती के सभी जगहों पर ये सागर जो है वो हमारे पूर्वजों के समुद्री जहाज़ों को अपनी छाती पर लाद कर ले जाया करता था। ठीक, नदियाँ जिसकी यश धारा सी बहती हैं अब भी निशिवासर। देखिए नदियाँ, हमारे भारत की जितनी भी नदियाँ हैं वो हमारे पूर्वजों की यश धारा यानी कि कीर्ति के धारा के समान, कीर्ति की धारा जैसे आज भी लगातार बह रही हैं। निशिवासर मतलब रात और दिन हमारे पूर्वजों के यश के धारा के जैसे नदियाँ आज भी बह रही हैं। अब आगे रामनरेश त्रिपाठी जी क्या कहते हैं कि ढूंढो उनके चरण चिन्ह भी पाओगे तुम इनके तट पर। यानी कहते हैं कि हे भारतवासी लोगों, हे मेरे भारत के दोस्तों, यदि आप अपने इन नदियों समुद्रों के तटों पर ढूंढोगे तो आप उनके चरण चिन्ह भी पा सकते हो, यानी हमारे पूर्वजों के पैरों के निशान भी आपको मिलेंगे, पाओगे तुम इनके तट पर। यानी कि समुद्री और नदियों के तट पर आप हमारे पूर्वजों के चरण चिन्ह भी पा सकते हैं। अब इसका अर्थ यह है कि आप यदि समुद्रों पर जाएंगे तो समुद्र की लहर को देखकर आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि इसी प्रकार हमारे पूर्वजों का साहस था। समुद्र की गहराई को देखकर, नदियों के विशाल फैले हुए क्षेत्रों को देखकर आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि हमारे पूर्वज भी इतने शक्तिशाली थे। यानी कि आप पूर्वजों के कुछ न कुछ गुण समुद्र और नदियों से अवश्य प्राप्त कर सकते हैं और वो रातों दिन बहती रहती हैं। इसका अर्थ यह है कि आपको भी रातों दिन परिश्रम करना चाहिए। आप इन सब गुणों को नदियों के तट पर जा कर के आप ज़रूर पाओगे। इसलिए रामनरेश जी कहते हैं कि आप नदियों पर जाकर ढूंढो तो आपको उनके बहुत से गुण मिलेंगे। ठीक, तो आइए देखते हैं चौथे पद्यांश को। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए।
विषुवत रेखा का वासी जो जीता है नित हाँफ हाँफ कर, रखता है अनुराग अलौकिक यह भी अपनी मातृभूमि पर। ध्रुववासी जो हिम में तम में जी लेता है कांप कांप कर, वह भी अपनी मातृभूमि पर कर देता है प्राण निछावर। वह भी अपनी मातृभूमि पर कर देता है प्राण निछावर। इसको समझिए, इसमें कविवर रामनरेश त्रिपाठी जी ने देश प्रेम की भावना व्यक्त की है। यहाँ पर पूर्वजों की बात नहीं की गई है, देश प्रेम की भावना की बात की गई है। आप प्रसंग में ये लिख सकते हैं कि प्रस्तुत पद्यांश में रामनरेश त्रिपाठी जी ने देश प्रेम के, अपने देश के प्रति, अपनी मातृभूमि के प्रति प्रेम की भावना को बताया है कि कोई व्यक्ति किस प्रकार के परिवेश में रह करके भी अपनी मातृभूमि से किस प्रकार प्रेम करता है, और संदर्भ तो हमारा पूर्ववत ही रहेगा। विषुवत रेखा का वासी जो जीता है नित हाँफ हाँफ कर। राम नरेश जी कहते हैं कि हे भारतवासियों, वो भी तो एक मनुष्य है, वो भी तो पृथ्वी में रहता है जो विषुवत रेखा के आसपास रहते हैं। यानी विषुवत यानी भूमध्य रेखा के आसपास इतनी गर्मी होती है, इतनी गर्मी होती है कि वहाँ पर असहनीय गर्मी होती है। यानी कि भूमध्य रेखा का रहने वाला वासी जो भूमध्य रेखा के आसपास के क्षेत्रों में निवास करता है, जीता है नित हाँफ हाँफ कर, वह भी अपनी ज़िंदगी को हाँफ हाँफ करके गुजार देता है, परंतु रखता है अनुराग अलौकिक यह भी अपनी मातृभूमि पर। परंतु वह अपनी मातृभूमि से अनुराग, अत्यंत प्रेम, दिव्य प्रेम अपनी मातृभूमि पर रखता है। यानी कि भले ही वह किस प्रकार के परिवेश में रहता है, लेकिन अपनी मातृभूमि से वह अत्यंत प्रेम करता है। ठीक, अब अगली लाइन का देखिए, इसलिए कहते हैं कि आप भी जिस प्रकार के परिवेश में रहते हैं, लेकिन आप अपने देश के प्रति प्रेम, अपनी मातृभूमि के प्रति प्रेम को कभी भी मत भूलें। ठीक, ध्रुववासी जो हिम में तम में जी लेता है कांप कांप कर, वह भी अपनी मातृभूमि पर कर देता है प्राण निछावर। यानी कि ध्रुवों पर रहने वाले, ध्रुवों पर इतनी ठंड पड़ती है कि ठंड का कोई हिसाब ही नहीं। ठीक, यानी कि ध्रुवों पर रहने वाला वासी जो है वो इतनी बर्फ में, अंधकार में जीता है कांप कांप कर, कांप कांप करके जी लेता है, लेकिन वो मातृभूमि छोड़कर नहीं जाता है। वह भी अपनी मातृभूमि पर कर देता है प्राण निछावर। वहाँ की ज़मीन पर, वहाँ पर मातृभूमि जो है उसकी, वहीं पर वो अपने प्राण को निछावर कर देता है, लेकिन अपनी मातृभूमि के प्रति इतना अत्यंत प्रेम रखता है। ठीक, तो इस प्रकार चौथा पद भी कंप्लीट हुआ। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो अभी लाइक कीजिए। अब चलिए हैं, चलते हैं पांचवें पद की ओर।
तुम तो हे प्रिय बंधु स्वर्ग सी सुखद सकल विभवों की आकर, धरा शिरोमणि मातृभूमि में धन्य हुए हो जीवन पाकर। धरा शिरोमणि मातृभूमि में धन्य हुए हो जीवन पाकर। तुम जिसका अन्न जल अन्न ग्रहण कर बड़े हुए लेकर जिसकी रज, तन रहते कैसे तज दोगे उसको हे वीरों के वंशज, उसको हे वीरों के वंशज। तो इसमें अब रामनरेश त्रिपाठी जी आपको कह रहे हैं कि आपको अपने मातृभूमि के प्रति, देश के प्रति किस प्रकार का प्रेम भाव रखना चाहिए। तो देखिए क्या कहते हैं कि तुम तो हे प्रिय बंधु स्वर्ग सी, कि हे बंधु, हे मेरे भारतवासी भाई, तुम तो स्वर्ग सी, इस स्वर्ग सी जैसी सुखद, स्वर्ग की जगह जैसी सुखद और संपूर्ण वैभवों की आकर, यानी कि संपूर्ण वैभवों से युक्त इस धरती में, धरा शिरोमणि मतलब इस मुकुट रूपी धरती में तुम मातृभूमि में धन्य हुए हो जीवन पाकर। मतलब कि तुम इस संपूर्ण विभवों से बनी हुई तथा स्वर्ग जैसे सुखद धरती में हे मेरे भारतवासी, तुम वहाँ पर जीवन पाकर के धन्य हो गए हो। तुम जिसका जल अन्न ग्रहण कर, तुम इस भारत देश का जल और अन्न को ग्रहण करके बड़े हुए हो। तुम बड़े हुए हो तो भारत के जल और अन्न को ग्रहण करके और लेकर जिसकी रज, भारत के आंचल में तुम बड़े हुए हो। रज का मतलब क्या है? आंचल में, ठीक। तुम भारत के, भारत के जैसे सुखद और संपूर्ण वैभवों की इस मिश्रण में, अर्थात संपूर्ण वैभवों से युक्त इस धरती पर जन्म जन्मित हुए हो और तुम यहाँ का धन्य हो गए हो, यहाँ पर जीवन पा करके इस मुकुट रूपी मातृभूमि में। तुम जिसका जल अन्न ग्रहण करके बड़े हुए हो, जिसकी आंचल लेकर के तन रहते कैसे तज दोगे उसको हे वीरों के वंशज। हे वीरों के वंशज, वीरों के वंशज मतलब वंश जो चलता है, हमारे पूर्वज जो थे वो क्या थे? वीर थे। तो हम उनके वंश हैं तो हम क्या कहलाएंगे? वंशज कहलाएंगे। और जब वीरों के वंशज हैं तो इसका मतलब कि हमारे पूर्वज जो थे वो निस्संदेह वीर थे, ठीक। तो हे भारतवासी, हे मेरे देश के लोगों, तुम अपने वीरों के वंशज, मतलब वीरों के वंशज भारतवासी लोगों, तुम इस शरीर के रहते अपने मातृभूमि को कैसे त्याग दोगे? तज मतलब त्याग दोगे। तुम इस शरीर के रहते अपने मातृभूमि को कैसे त्याग दोगे? इसलिए आप चाहे जिस प्रकार के परिवेश में रह रहे हों, अपने मातृभूमि से अत्यंत प्रेम करें। अपनी मातृभूमि को शरीर रहते कैसे त्याग सकते हो? क्योंकि यहाँ पर स्वर्ग जैसे सुखद ये धरती है, संपूर्ण वैभवों की मिश्रण है। मुकुट रूपी मातृभूमि में तुम उत्पन्न होकर जीवन प्राप्त, अपना जीवन धन्य किए हो और यहाँ के जल अन्न को ग्रहण करके तुम इतने बड़े हुए हो यहाँ के आंचल में, ठीक। इसलिए तुम्हें अपने इस शरीर को नहीं त्यागना चाहिए हे वीरों के वंशज। ठीक, आइए देखते हैं छठवां। तो चलिए अब पद नंबर छः को देखते हैं। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक एवं शेयर जरूर कीजिए। जब तक साथ एक भी दम हो, हो अवशिष्ट एक भी धड़कन, रखो आत्मगौरव से ऊंची पलकें, ऊंचा सिर ऊंचा मन। एक बूंद भी रक्त शेष हो, जब तक मन में है शत्रुंजय, दीन वचन मुख से न उचारो, मानो नहीं मृत्यु का भी भय। ठीक, ये छठवां पद है। तो इसका अब हम अर्थ समझेंगे। जब तक साथ एक भी दम हो, हो अवशिष्ट एक भी धड़कन, रखो आत्मगौरव से ऊंची पलके, ऊंचा सिर ऊंचा मन। अब राम नरेश त्रिपाठी जी हमको कह रहे हैं, यानी कि प्रत्येक भारतवासी को एक संदेश दे रहे हैं कि हे भारतवासियों, हे बंधुओं, जब तक साथ एक भी दम हो, जब तक आपके शरीर में तनिक भी दम हो, तनिक भी आपके शरीर में दम हो, तो हो अवशिष्ट एक भी धड़कन, यदि आपके शरीर में अवशिष्ट मतलब बची हो, एक भी धड़कन यदि आपके शरीर में बची है, तो रखो आत्मगौरव से ऊंची पलके, ऊंचा सिर ऊंचा मन। मतलब कि आत्मसम्मान से अपने पलकों को ऊंचा सिर रखो और अपना मन ऊंचा रखो। यानी कि कोई भी ऐसा कर्म मत करो जहां पर आपको झुकना पड़े, अपने सम्मान को बनाए रखो, अपने आत्मगौरव से अपनी पलकों को, सिर को और मन को उच्च बनाए रखो। ठीक, यानी कि रामनरेश त्रिपाठी जी कहते हैं कि हे भारतवासियों, जब तक आपके अंदर थोड़ा सा भी दम हो, अर्थात एक भी धड़कन यदि शेष हो, तो आत्मसम्मान को जरूर बनाए रखें। कोई भी ऐसा कर्म ना करें जहां पर आपको आत्मसम्मान खोना पड़े। अपने ऊंचे को और अपना मन उच्च बनाएं अपने दोस्तों के साथ। ठीक, तो अब देखिए, और अपने देश के प्रति अत्यंत प्रेम को जरूर बनाए रखें। अगली लाइन का देखिए, एक बूंद भी रक्त शेष हो, जब तक मन में है शत्रुंजय, दीन वचन मुख से न उचारो, मानो नहीं मृत्यु के भी भय। ठीक, तो एक बूंद भी रक्त शेष हो, यदि आपके शरीर में रक्त का एक कण भी, एक बूंद भी यदि आपके शरीर में बचा हुआ हो, तो हे भारतवासियों, जब तक यदि आपके शरीर में रक्त का एक बूंद भी शेष हो, तो हे शत्रुओं को नष्ट करने वाले, शत्रुओं के विजेता शत्रुंजय, दीन वचन मुख से न उचारो, अपने मन से कभी भी दीन मतलब हीनता के वचन न उचारो।
और अपने मुख से हीनता के वचन कभी भी ना उचारो, मतलब कि अपने मुख से हीनता का वचन कभी भी मत निकालो, हीन भावना को अपने मन में कभी भी मत लाओ। मानो नहीं मृत्यु का भी भय, और मृत्यु से भी आप कभी भी मत डरो। यदि आपके शरीर रक्त का एक भी टुकड़ा शेष है तो आप हे शत्रुओं को नष्ट करने वाले अपने मुख से कभी भी हीनता के वचन ना निकालो और मृत्यु का भी कभी भी भय मत लो। ठीक, तो चलिए देखते हैं सातवें पद को। वीडियो को लाइक कीजिए। सातवां पद देखिए, निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, मृत्यु एक विश्राम स्थल है, और जीव जहाँ से फिर चलता है, धारण कर नव जीवन संबल। मृत्यु एक सरिता है जिसमें श्रम से कातर जीव नहा कर, फिर नूतन धारण करता है काया रूपी वस्त्र बहाकर, फिर नूतन धारण करता है काया रूपी वस्त्र बहाकर। तो रामनरेश त्रिपाठी जी कहते हैं कि हे भारतवासियों, हे बंधुओं, निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, मृत्यु का निडर होकर के स्वागत करो, मतलब मृत्यु से कभी भी मत डरो, मृत्यु का निडर होकर के स्वागत करो, क्योंकि मृत्यु एक विश्राम स्थल है, मृत्यु एक विश्राम करने का स्थल है, यानी विश्राम करने की जगह है जहाँ पर लोग विश्राम करते हैं, जहाँ पर लोगों को आराम मिलता है, थके हुए लोग जहाँ पर विश्राम करते हैं। इसलिए तुम मृत्यु का निर्भय होकर स्वागत करो, क्योंकि यह एक विश्राम करने की जगह है। जीव जहाँ से फिर चलता है, धारण कर नव जीवन संभल। जब ये शरीर यानी कि जब कोई प्राणी फिर चलता है, धारण कर नव जीवन संबल, जीव जहाँ से नव जीवन, नए जीवन का संबल मतलब सहारा लेकर के, धारण करके मतलब सहारा लेकर के जीव जहाँ से फिर चलता है, वही है मृत्यु एक विश्राम स्थल। यानी कि मृत्यु एक ऐसी जगह है जहाँ से प्राणी क्या करता है, नया जीवन का सहारा लेकर के अपनी जीवन की यात्रा में चल देता है। ठीक, अब आगे देखिए, मृत्यु एक सरिता है जिसमें श्रम से कातर जीव नहा कर, फिर नूतन धारण करता है काया रूपी वस्त्र बहाकर। मृत्यु एक सरिता है, मृत्यु एक ऐसी नदी है, सरिता है, जिसमें श्रम से कातर जीव नहाकर, जिसमें परिश्रम करके कातर मतलब दुखी, जीव मतलब प्राणी नहा करता है, यानी कि नहाया करता है, फिर नूतन धारण करता है, नया वस्त्र पहनता है, काया रूपी वस्त्र बहाकर, इस शरीर रूपी वस्त्र को बहा करके नदियों में वह नया वस्त्र धारण करता है। मृत्यु एक ऐसी ही नदी है। यानी कि रामनरेश त्रिपाठी जी कहते हैं कि मृत्यु एक नदी रूपी है, यानी कि मृत्यु एक नदी के समान है जहाँ पर श्रम से यानी परिश्रम करके पूरे जीवन की इस यात्रा से दुखी जीव, दुखी प्राणी दोबारा नहाता है और वहाँ पर नए वस्त्रों को धारण करता है अपने इस शरीर रूपी पुराने वस्त्रों को बहा करके। ठीक, तो सातवां इस प्रकार हुआ। अब आइए देखते हैं आठवां, जो कि इस चैप्टर का लास्ट पद होगा। तो बहुत ही अच्छा चैप्टर था, बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने आपको पढ़ाया, समझ में आया होगा तो लाइक एवं शेयर जरूर कीजिएगा। सच्चा प्रेम वही है जिसकी तृप्ति आत्म बलि पर हो निर्भर, त्याग बिना निष्प्राण प्रेम है, करो प्रेम पर प्राण निछावर। देश प्रेम वह पुण्य क्षेत्र है, अमल असीम त्याग से विलसित, आत्मा के विकास से जिसमें मनुष्यता होती है विकसित, आत्मा के विकास से जिसमें मनुष्यता होती है विकसित। तो चलिए देखते हैं इसका अर्थ। तो राम नरेश त्रिपाठी जी कहते हैं कि सच्चा प्रेम वही है जिसकी तृप्ति आत्मबलि पर हो निर्भर। अब देखिए सच्चा प्रेम का मतलब यहाँ पर क्या है, देश प्रेम। ठीक, सच्चा देश प्रेम वही है, देश के प्रति सच्चा प्रेम वही है जिसकी तृप्ति मतलब संतुष्टि आत्मबलि पर हो निर्भर। यानी कि सच्चा देश प्रेम वही है जिसकी संतुष्टि स्वयं की बलि पर निर्भर हो। यानी कि जब तक प्रेम में किसी की बलि नहीं होती, कोई त्याग नहीं करता, तब तक अपने देश के प्रति सच्चा प्रेम नहीं है। यदि कि हम सच्चा प्रेम यदि अपने देश से करते हैं तो हमें अपने देश के लिए यदि जान भी देना पड़े तो हमें डरना नहीं चाहिए, क्योंकि सच्चा देश प्रेम वही है जो हमारी आत्मबलि पर, स्वयं की बलि पर निर्भर करता है। त्याग बिना निष्प्राण प्रेम है, करो प्रेम पर प्यार निछावर। ठीक, तो त्याग बिना, त्याग के बिना यह देश प्रेम निष्प्राण है, निर्जीव है। अपने त्याग के बिना, बिना किसी शरीर के त्याग के बिना अपने देश के प्रति प्रेम जो है वो निर्जीव है, निष्प्राण है। इसलिए करो प्रेम पर प्राण निछावर। इसलिए यदि देश से सच्चा प्रेम करते हो तो देश प्रेम पर प्राण निछावर करने से भी कभी मत डरना, अपने देश के प्रति प्रेम को प्राण भी निछावर कर देना। ठीक, देश प्रेम वह पुण्य क्षेत्र है, अमल असीम त्याग से विलसित, आत्मा के विकास से जिसमें मनुष्यता होती है विकसित। देश प्रेम वह पुण्य क्षेत्र है, देश के प्रति प्रेम वह पुण्य क्षेत्र है, वह पुण्य वाली जगह है जहाँ पर अमल असीम त्याग से विलसित। अब अमल का अर्थ यहाँ पर है स्वच्छ, असीम से मतलब जिसकी कोई सीमा नहीं है, त्याग का अर्थ होता है त्याग और विलसित का अर्थ है सुशोभित। यानी कि जहाँ पर इस स्वच्छ जिसकी कोई सीमा नहीं है, स्वच्छ त्याग से विलसित मतलब सुशोभित हो करके, यानी कि देश प्रेम वह पुण्य क्षेत्र है, वह जो स्वच्छ और जिसकी कोई सीमा नहीं है, असीमीय यानी कि असीम त्याग से मिल करके स्वच्छ से सुशोभित होता है। यानी कि देश प्रेम वह पुण्य क्षेत्र है जो स्वच्छ और बिना किसी सीमा के त्याग द्वारा विलसित मतलब सुशोभित होता है। यानी कि देश प्रेम हमारा हमारे त्याग से ही सुशोभित होता है और आत्मा के विकास से, जिसमें मानवता होती है विकसित। और देश प्रेम जब होता है तो उससे हमारी आत्मा का विकास होता है और हमारे अंदर मनुष्यता विकसित होती है। तो इस प्रकार आज का ये सभी पद जो है हमारे कंप्लीट हुए और ये चैप्टर यहीं पर समाप्त होता है। और ये जो लिया गया था ये स्वप्न से लिया गया था, ठीक, स्वप्न से, यानी कि जो स्वप्न है वो भी उन्हीं की रचना है रामनरेश जी की। तो इस प्रकार आज का ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो यहीं पर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एवं अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा हमारे चैनल को, जिससे अगला वीडियो भी आप तक सबसे पहले मिल जाए, ठीक। तो चलिए मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।